हेलो दोस्तों, online form में आपका स्वागत है। RPCAU Rajendra Prasad central agriculture university lower divisional clerk और जूनियर अकाउंट क्लर्क का जो है शॉर्ट लिस्ट जारी कर दिया गया दोस्तों। आपके चैनल ऑनलाइन फार्म पर लगातार मॉक टेस्ट चल रहा है। आज मॉक टेस्ट का नौवां दिन है, ठीक है दोस्तों, आज मॉक टेस्ट का नौवां दिन है। और ऊपर देख रहे हैं गूगल पे या फ़ोन पे चौहत्तर उनासी सतासी पैंसठ पैंतालीस ये नंबर जो है, यदि आप online form को कुछ हेल्प करना चाहते हैं तो आप इस नंबर पर गूगल पे कर सकते हैं या फ़ोन पे कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों अभी तक online form को यूट्यूब की तरफ से कोई भी रेवेन्यू नहीं प्राप्त होता है, ठीक है दोस्तों। और एक आग्रह भी है दोस्तों कि आप लोग इस नंबर पर कॉल या मैसेज ना करें, क्योंकि ये नंबर किसी दूसरे का है और वो व्यक्ति इस चैनल के बारे में कोई भी जानकारी नहीं जानते हैं, ठीक है दोस्तों। तो कोई भी जानकारी आपको नहीं दे सकते हैं और ना ही वो हमसे बात करा सकते हैं, इसलिए इस नंबर पर आप लोग कॉल ना करें। चलिए आज लेकर आए हैं दोस्तों हिंदी व्याकरण और जनरल नॉलेज के कुल साठ प्रश्न। आप लोगों का लगातार आग्रह था कि प्रश्नों की संख्या बढ़ाई जाए, तो आज हमने प्रश्नों की संख्या बढ़ा दिया है, ठीक है दोस्तों। जिंदा है तो आ जाओ, क्योंकि इस बार माँ बाप के सपने को पूरा करना है। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो का ये पहला क्वेश्चन दिया है, एक से चार तक के प्रश्नों के चार विकल्प दिए गए हैं, जिनमें एक विकल्प तत्सम शब्द वाला है, ठीक है दोस्तों, तत्सम शब्द वाला है, आपको तब तत्सम शब्द का चयन करना है। ऑप्शन ए है अंगरखा, बी है अंगरक्षक, सी है अंगरक्षक, इस तरह लिखा हुआ है, और डी है अंगरक्षक, ये भी अंगरक्षक है लेकिन दूसरा है, ठीक है दोस्तों। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा अंगरक्षक। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों। दूसरा क्वेश्चन है अंगीठी, अंगूठी, अग्निशिठिका, अग्नि इठी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? अग्निष्ठिका, अग्निष्ठिका इस तरह लिखा है दोस्तों, अग्निष्ठिका इस तरह, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर थोड़ा लिखने में ये गड़बड़ा गया है, इस तरह है, ठीक है। तो अग्निष्ठिका इसका सही आंसर हो जाएगा, तत्सम शब्द। तीसरा है आतड़ी, आंत्र, आत्र और यांत्र, इसमें से कौन सा तत्सम शब्द है? तो इसका आंसर हो जाएगा अंत्र, अंत्र जो है तत्सम शब्द है। चलिए चौथा नंबर क्वेश्चन देखिएगा, बताना है कि इसमें से चारों ऑप्शन में से कौन तत्सम है, तत्सम कौन है, तो बताइएगा। ऑप्शन ए है अंडी, बी है एनडी, सी है एरंडी, डी है अंडी, लेकिन छोटी ई है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा चौथा है ना, चौथा का आंसर हो जाएगा दोस्तों एरंडी, ठीक है, चौथा का आंसर हो जाएगा एरंडी। चलिए पाँच से नौ तक के चार प्रश्न दिए, प्रश्न दिए गए हैं और चार चार विकल्प दिए गए हैं। इसमें तद्भव शब्द चुनना है। पहले आपको तत्सम चुनना था, अब तद्भव चुनना है। पहला ऑप्शन देखिएगा पांचवा का अंगरक्षक, बी है अंगुष्ठ, सी है अंगोछा और डी है अंग प्रौछा, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा अंगोछा। अंगोछा जो है तद्भव शब्द है, ठीक है, अंगोछा जो है तद्भव शब्द है। सात नंबर देखिएगा क्वेश्चन, छह नंबर, छह नंबर है, इसमें तद्भव आपको चारों में चुनना है कि तद्भव कौन है, तद्भव कौन है, ठीक है। चलिए ऑप्शन देखिए, अनी, एनी, अनुत, आत्मन, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा अनी। अनी जो है तद्भव शब्द है। चलिए सात नंबर देखिएगा, चार ऑप्शन दिए हैं, चारों ऑप्शन में आपको तद्भव चुनना है, तद्भव चुनना है। तद्भव कौन सा है? ऑप्शन ए है अंधकार, बी अंधेरा, सी अकड़न, डी अकार्य। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? अंधेरा। अंधेरा एक तद्भव शब्द है, ठीक है। चलिए आठ नंबर देखिएगा, चार ऑप्शन है और आपको तद्भव बताना है, ठीक है। चलिए बताइएगा, ऑप्शन ए है एकल, बी है अकेला, सी है अछोर, डी है अछवाट। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? अकेला। अकेला एक तद्भव शब्द है। चलिए अगला देखिएगा, अगला देखिएगा नौ नंबर, नौ नंबर है विस्मय किस रस का अस्थाई भाव है? रस, अलंकार, छंद से भी क्वेश्चन आएंगे दोस्तों। तो यहाँ पर विस्मय किस रस का अस्थाई भाव है? तो ऑप्शन ए है अद्भुत, बी है रौद्र, सी शांत, डी वीर। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा नौवा का अद्भुत। विस्मय का अद्भुत जो है अस्थाई भाव है। चलिए दस नंबर देखिएगा, प्रिय पति वह मेरा प्राण प्यारा कहाँ है, दुख जलधि निमग्ना का सहारा कहाँ है। इसमें जो है आपको रस बताना है। ऑप्शन ए विस्मय, बी रति, सी शोक, डी क्रोध। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? शोक। शोक जो है इसमें अस्थाई रस है, ठीक है। चलिए ग्यारह नंबर देखिएगा, माधुर्य गुण का किस रस में प्रयोग होता है? ऑप्शन ए शांत, बी श्रृंगार, सी भयानक, डी रौद्र। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? बी, यानी श्रृंगार जो है माधुर्य गुण में रस है, ठीक है। करुण रस का अस्थाई भाव क्या है? करुण रस का अस्थाई भाव क्या है? ऑप्शन ए निर्वेद, बी शोक, सी जुगुप्सा, डी भय। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा शोक। करुण का, करुण रस का अस्थाई भाव शोक है।
चलिए तेरह नंबर सुनिएगा, सुनी सिय सपन भरे जल लोचन में कौन सा छंद है? छंद बताना है। ऑप्शन ए वंशस्थ, बी हरिगीतिका, सी गीतिका, डी चौपाई। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा डी, यानी चौपाई जो है इसमें छंद है। चलिए चौदह नंबर क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, चढ़ा असार गगन घन गाजा में कौन सा छंद है? ऑप्शन ए है चौपाई, बी है छप्पर, सी है छप्पर है छप्पर, सी है कवित्त, कवित्त है और डी है उपजाति। इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा चौपाई। चढ़ा असार गगन घन गाजा में चौपाई छंद है, ठीक है। चलिए पंद्रह नंबर देखिएगा, जिन घर कंता ते सुखी तिन गौरी औ गर्व कंत पियारा बाहिर हम सुख भुला सर्व, इसमें कौन सा छंद है? ऑप्शन ए चौपाई, बी है दोहा, सी है चतुष्पदी, डी है सोरठा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? दोहा। ये क्या है? दोहा। चलिए सोलह नंबर देखिएगा, कनक कनक ते सौ गुनी मादकता अधिकाय, इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है दोस्तों? ऑप्शन ए रूपक, बी अतिशयोक्ति, सी यमक, डी श्लेष। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका हो जाएगा यमक अलंकार इसमें है। कनक कनक ते सौ गुनी मादकता अधिकाय। चलिए सत्रह नंबर देखिएगा, मनुष्य वह है जो मनुष्य के लिए काम करे, इसमें कौन सा अलंकार है? ऑप्शन ए लाटानुप्रास, बी अर्थालंकार, सी छेकानुप्रास, सी वृत्त्यानुप्रास। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? लाटानुप्रास इसमें अलंकार है, ठीक है, लाटानुप्रास। चलिए अठारह नंबर देखिएगा, संगति सुमति ना पवई परे कुमति के धंध, राखव मेली कपूर में हींग न होए सुगंध में कौन सा अलंकार है? ऑप्शन ए दृष्टांत, बी रूपक, सी उत्प्रेक्षा और डी है प्रतीप। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? दृष्टांत। इसका आंसर क्या हो जाएगा? दृष्टांत। चलिए उन्नीस नंबर क्वेश्चन देखिएगा, करत करत अभ्यास ते जड़मति हो तो सुजान, रसरी आवत जात ते सिल पर परत निशान, इसमें कौन सा अलंकार है? ठीक है दोस्तों, ऑप्शन ए है रूपक, बी है उपमा, सी दृष्टांत और डी प्रतीप। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा दृष्टांत। कौन सा अलंकार है? दृष्टांत अलंकार है इसमें। चलिए बीस नंबर देखिएगा।
पट पीत मानहु तड़ित रुचि सूचि नवमी जनक सुतावरन सुतावरन, इस काव्य पंक्ति में निरूपित अलंकार बताना है। ऑप्शन ए है उपमा, बी है रूपक, सी है उत्प्रेक्षा और डी है उदाहरण। तो इसका आंसर हो जाएगा उत्प्रेक्षा। क्या हो जाएगा दोस्तों? उत्प्रेक्षा अलंकार हो जाएगा। चलिए इक्कीस नंबर देखिएगा, पर उपदेश कुशल बहुतेरे किसकी रचना है? ऑप्शन ए है मलिक मोहम्मद जायसी, बी है मंझन, सी है तुलसीदास, डी है कुतुबन। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा तुलसीदास, पर उपदेश कुशल बहु तेरे। चलिए बाईस नंबर देखिएगा दोस्तों, का बरसा जब कृषि सुखाने समय चुकी पुनि का पछताने किसकी रचना है? ऑप्शन ए है कुतुबन, बी है मलिक मोहम्मद जायसी, सी है तुलसीदास, डी है मंझन। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों बाईस का? इसका आंसर हो जाएगा तुलसीदास। चलिए तेईस नंबर क्वेश्चन देखिएगा, समर्थ को नहीं दोष गुसाई किसकी रचना है? ऑप्शन ए है कबीर, बी है तुलसी, सी है जायसी, डी है केशव। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों तेईस का? तेईस का आंसर हो जाएगा तुलसीदास। तुलसीदास की ये रचना है समर्थ को नहीं दोष गुसाई किसकी रचना है? तो तुलसीदास। चलिए चौबीस नंबर क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, पराधीन सपने हूँ सुख नाही किसकी रचना है? ऑप्शन ए है रामानंद, बी है केशव, सी है तुलसी और डी है बिहारी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा सी तुलसीदास। ठीक है, चलिए पच्चीस नंबर देखिएगा दोस्तों, जहां सुमति तहां संपत्ति नाना, जहां कुमति तहां विपत्ति निधाना किसकी रचना है? ऑप्शन ए है जायसी, बी है मंझन, सी है कुतुबन, डी है तुलसीदास। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? तुलसीदास। क्या हो जाएगा? तुलसीदास। ठीक है दोस्तों, वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा लेकिन अंत तक देखिएगा, क्योंकि आप ही लोगों का जो है आ, बार बार रिक्वेस्ट आ रहा था कि सर क्वेश्चन बढ़ाइए, सौ कीजिए, लेकिन आज साठ करके देख रहे हैं। अगर आप लोग पूरा वीडियो देखते हैं तो आगे और भी क्वेश्चन बढ़ाया जाएगा। अब मैथ वैथ भी कर देंगे दोस्तों, यदि आप लोग तैयार रहेंगे, यानी आप लोग सपोर्ट करेंगे तब, ठीक है, सपोर्ट नहीं करेंगे तो नहीं, क्योंकि आप लोग अंत तक वीडियो नहीं देख पाते हैं, बीच में ही बोर होने लगते हैं। तो बोर ना होइए, क्योंकि माँ बाप के सपने को पूरा करने के लिए बोर होना नहीं चाहिए। ठीक है, माँ बाप के सपने को पूरा करने के लिए जमकर मेहनत करना ही पड़ेगा, चाहे कुछ भी करना पड़े। चलिए छब्बीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। छब्बीस नंबर है, विश्रामपुर का संत उपन्यास के लेखक कौन है? ऑप्शन ए है आशा पूर्णा देवी, बी है डॉक्टर नामवर सिंह, सी है श्रीलाल शुक्ल, डी है गोविंद मिश्रा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? सी श्रीलाल शुक्ल इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए सत्ताईस नंबर देखिएगा, मानस के हंस उपन्यास, मानस के हंस की उपन्यास किसकी रचना है? ऑप्शन ए है Premchandra, B Jaishankar Prasad, C Amritlal Nagar, D है महादेवी वर्मा। तो इसका आंसर हो जाएगा सी अमृतलाल नागर, इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए 28 नंबर देखते हैं दोस्तों, झांसी की रानी उपन्यास किसकी रचना है? ऑप्शन ए है वृंदावन लाल वर्मा, बी है सुनीता चौहान, डी है महादेवी वर्मा, सी है महादेवी वर्मा और डी है रामधारी सिंह दिनकर। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा वृंदावन लाल वर्मा। ठीक है, चलिए 29 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। वृंदावन लाल वर्मा इसका आंसर हो जाएगा ए। चलिए 29 नंबर देखते हैं, घासीराम कोतवाल किसकी रचना है? ऑप्शन ए है प्रिया तेंदुलकर, बी है सचिन तेंदुलकर, सी है विजय तेंदुलकर और डी है गुरु घासीदास। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा विजय तेंदुलकर। घासीराम कोतवाल विजय तेंदुलकर की रचना है। चलिए 30 नंबर क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, अग्नि परीक्षा किसकी रचना है? ऑप्शन ए है तुलसीदास, बी हरिशंकर द्विवेदी, सी जयशंकर प्रसाद और डी है सुमित्रा नंदन पंत। तो इसका सही आंसर हो जाएगा तुलसीदास। ठीक है, तुलसीदास इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए फिर अब आते हैं दोस्तों जीके पर। ठीक है, जनरल नॉलेज का आप क्वेश्चन पहला से शुरू करेंगे। तो चलिए वीडियो तक, वीडियो में लास्ट तक बने रहेगा दोस्तों। ठीक है, और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। चलिए आइए, पहला क्वेश्चन है, स्टैचू ऑफ यूनिटी को किस संगठन ने 8 आश्चर्यों में शामिल किया है? ऑप्शन ए है ब्रिक्स, बी है एस सी ओ, सी है सी एस ओ और डी है जी ट्वेंटी। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? एस सी ओ जो है, एस सी ओ इसने स्टैचू ऑफ यूनिटी को 8 आश्चर्यों में शामिल कर लिया है। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखिएगा, Time person of the year 2020 किसे घोषित किया गया है? ऑप्शन ए है जो बाइडेन, बी है चार्ल्स लिंडबर्ग, सी है कमला हैरिस, डी है ए एवं सी दोनों। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? दोनों, यानी जो बाइडेन और कमला हैरिस दोनों को जो है time person of the year घोषित किया गया है। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी, ए और सी दोनों। ठीक है, चलिए 3 नंबर क्वेश्चन यहाँ पर जो है नंबरिंग करने में मिस्टेक हो गया है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर 4 नंबर दिखा रहा है लेकिन ये 3 नंबर ही है। ठीक है, तो चलिए कोई बात नहीं। देखिए भारत और जापान का संयुक्त सैन्य अभ्यास को किस नाम से जाना जाता है? Option A hand in hand, B Indra, C Mitra Shakti और डी है टाइमेक्स। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा टाइमेक्स। क्या हो जाएगा? टाइमेक्स। ठीक है, चलिए पांच चार नंबर देखते हैं, ये पांच नंबर हो गया है। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद का नया अध्यक्ष किसे चुना गया है? ऑप्शन ए है नवनीत मुनोट, बी है शेख बोडौर, सी है ग्रेट बार्कले और डी है सौरभ गांगुली। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ग्रेट बार्कले। क्या हो जाएगा? सी आंसर सही हो जाएगा, ग्रेट बार्कले। चलिए पांच नंबर क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, मानव विकास सूचकांक 2020 के आधार पर भारत किस स्थान पर है? ऑप्शन ए 130, बी 131, सी 133 और डी जो है आपका हो जाएगा 128। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर है मानव विकास सूचकांक के आधार पर जो है अभी भारत जो है 131वें स्थान पर है। भारत किस स्थान पर है? 131वें स्थान पर है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए सात नंबर देखिएगा दोस्तों, प्रकाश ऊर्जा का ऑप्टिकल फाइबर में संचरण निम्नलिखित घटना के अनुप्रयोग द्वारा किया जाता है। ऑप्शन ए पूर्ण आंतरिक परावर्तन, बी विवर्तन, सी प्रकीर्णन और डी है अपवर्तन। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर हो जाएगा पूर्ण आंतरिक परावर्तन, ठीक है। चलिए आठ नंबर देखिएगा, गैस जो यहाँ पर ध है धान, धान के खेत में उत्सर्जित होती है वह भूमि के तापमान में वृद्धि करती है, वह कौन सी गैस है? ऑप्शन ए है नाइट्रोजन, बी है कार्बन डाइऑक्साइड, सी है कार्बन मोनोऑक्साइड और डी है मीथेन। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर हो जाएगा मीथेन। मीथेन जो है धान के खेत में जो है उत्सर्जित होता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है नौ नंबर, तुलसी के पौधे का औषधीय महत्व निम्नांकित की उपस्थिति के कारण होता है। किसकी उपस्थिति के कारण होता है दोस्तों? ऑप्शन ए है अकार्बनिक अम्ल, बी है कार्बनिक अम्ल, सी है फिनोल एवं प्लेओनाइड और डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा फिनोल एवं प्लेओनाइड, ठीक है। इसकी उपस्थिति के कारण काफी औषधीय हो जाता है। चलिए दस नंबर देखिएगा, निम्न में से कौन सी ग्रंथि अंतःस्रावी एवं बहिर्स्रावी दोनों प्रकार की ग्रंथि है? ऑप्शन ए है एड्रिनल ग्रंथि, बी है अश्रु ग्रंथि, सी है अग्नाशय, डी है थायराइड। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा अग्नाशय। अग्नाशय एक ऐसी ग्रंथि है, ठीक है, अग्नाशय एक ऐसी ग्रंथि है जो बहिर्स्रावी और अंतःस्रावी दोनों प्रकार की ग्रंथि है। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ग्यारह नंबर देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा कीट कीटों से प्राप्त होता है? ऑप्शन ए रेशम, बी है शहद, सी है लाह और डी है मोती। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर हो जाएगा मोती। क्या हो जाएगा? मोती। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, बारह नंबर। बारह नंबर है धुआं, धुआं में आंखों को प्रभावित करने वाला कौन सा शक्तिशाली उत्तेजक होता है? ठीक है, ऑप्शन ए सुनिएगा ozone, B B sulphur dioxide, C carbon dioxide और डी है पेरोक्सी एसिटेल नाइट्रेट। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर हो जाएगा peroxy acetyl nitrate, peroxy acetyl nitrate. चलिए तेरह नंबर क्वेश्चन दिखाते हैं दोस्तों। तेरह नंबर है निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत है? तो ऑप्शन ए है संतरा, बी सेब, सी गाजर और डी है आंवला। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? आंवला। आंवला जो है विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत माना जाता है। ठीक है, चलिए चौदह नंबर देखिएगा दोस्तों, डीएनए, डीएनए की द्विकुंडलित संरचना किसके द्वारा दी गई थी? ऑप्शन ए जैकब तथा खुराना, बी वाटसन एवं Crick, C H G Khorana, D Chandrasekhar. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? आप लोग जानते भी हैं, बताते भी रहिए, वाटसन एवं क्रिक। वाटसन एवं क्रिक जो है डीएनए की द्विकुंडलित संरचना दी गई थी वाटसन एवं क्रिक के द्वारा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पंद्रह नंबर, किसी पिंड का वेग समरूप कहा जाता है। यहाँ पर वेग है, वेग समरूप कहा जाता है जब वेग, वेग का सिर्फ नियत में रहे, वेग की सिर्फ दिशा नियत रहे, वेग का मान और दिशा दोनों परिवर्तित रहे, वेग का मान और दिशा दोनों अपरिवर्तनशील हो। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? वेग का मान और दिशा दोनों परिवर्तित हो तब वह समरूप कहलाता है। चलिए सोलह नंबर देखते हैं, निम्नलिखित तत्वों में से कौन सा अर्धचालक है? Option A aluminium, B silicon, C चांदी और डी है सीसा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा अर्धचालक कौन सा है? सिलिकॉन। अर्धचालक कौन सा है? सिलिकॉन। चलिए सत्रह नंबर देखिएगा दोस्तों, भारतीय पशु चिकित्सा विज्ञान अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? Option A Bareilly, B Mathura, C Karnal और डी है पटना। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों?
इसका सही आंसर हो जाएगा बरेली। झुमका गिरा रे बरेली के बाजार में, तो ये है बरेली, ठीक है। चलिए 18 नंबर देखिएगा दोस्तों, 18 नंबर देखिएगा, किसका उपयोग रक्त कैंसर के उपचार के लिए भी किया जाता है? ऑप्शन ए है आयोडीन 131, बी सोडियम 24, सी है सोडियम 32 और डी है कैल्शियम, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा, इसमें ऑप्शन गलत हो गया है दोस्तों, फास्फोरस, फास्फोरस 32, यहाँ पर आपको जो है सोडियम के जगह फास्फोरस था, ठीक है दोस्तों। तो इसको आप लोग करेक्ट कर लीजिएगा, फास्फोरस 32 इसका आंसर हो जाएगा। कैंसर उपचार के लिए फास्फोरस 32 का भी प्रयोग किया जाता है, ठीक है, फास्फोरस 32 या कोबाल्ट 60 का भी किया जाता है, ठीक है दोस्तों। चलिए निम्न में से किसमें अमीनो अम्ल नहीं पाया जाता है? ऑप्शन ए चावल, बी दूध, सी अंडा और डी है सोयाबीन। तो इसमें क्या हो जाएगा दोस्तों? चावल। चावल में जो है अमीनो अम्ल नहीं पाया जाता है। चलिए 20 नंबर देखिएगा दोस्तों, हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना किसने की थी? ऑप्शन ए है बी डी सावरकर, बी है उधम सिंह, सी है भगत सिंह, डी है चंद्रशेखर आजाद। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? भगत सिंह। भगत सिंह ने हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना की थी। चलिए 21 नंबर देखिएगा दोस्तों, विदेश में सर्वप्रथम स्वतंत्र सरकार किसने स्थापित की थी? Option A Barkatullah, B Subhash Chandra Bose, C Lala Hardayal और डी है राजा महेंद्र प्रताप सिंह। तो स्वतंत्र जो है भारतीय सरकार की स्थापना राजा महेंद्र प्रताप सिंह ने सबसे पहले विदेश में की थी। चलिए 22 नंबर क्वेश्चन देखिएगा, नेहरू राष्ट्रभक्त हैं जबकि जिन्ना राजनीतिज्ञ, यह कथन किसका है? ऑप्शन ए पटेल यानी सरदार पटेल, बी इकबाल, सी महात्मा गांधी, डी मौलाना आजाद। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ये कहा था मौलाना आजाद ने कहा था कि नेहरू राष्ट्रभक्त हैं जबकि जिन्ना राजनीतिज्ञ, ठीक है। चलिए 23 नंबर क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी वह भौतिक घटना है जिसके आधार पर एक सरल परिदर्शी यानी पेरिस्कोप कार्य करता है? ऑप्शन ए है प्रकाश का परावर्तन, बी प्रकाश का अपवर्तन, सी प्रकाश का प्रकीर्णन, डी है प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? परिदर्शी यानी पेरिस्कोप जो है प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर कार्य करता है। चलिए 24 नंबर देखिएगा दोस्तों, सांची का स्तूप, सांची का स्तूप किस शासक ने बनवाया था? Option A Bimbisara, B Ashoka, C Harshavardhana और डी है पुष्यमित्र शुंग। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? सांची का स्तूप किसने बनाया था? अशोक ने बनवाया था। सांची स्तूप किसने बनवाया? अशोक ने। चलिए 25 नंबर क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, निम्न में से कौन डॉपलर प्रभाव में रेड शिफ्ट से संबंधित है? ऑप्शन ए स्रोत का प्रेक्षक से दूर जाना, बी तरंग दैर्ध्य में वृद्धि, सी स्रोत का प्रेक्षक की ओर बढ़ना, डी ए और बी दोनों, यानी स्रोत का प्रेक्षक से दूर जाना और तरंग दैर्ध्य में वृद्धि दोनों। तो 25 का आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? 25 का आंसर हो जाएगा ए बी दोनों, यानी स्रोत का प्रेक्षक से दूर जाना और तरंग दैर्ध्य में वृद्धि दोनों जो है डॉपलर प्रभाव के रेड शिफ्ट से संबंधित है। चलिए 26 नंबर बताइएगा, मोहम्मद गौरी के किस दास ने बिहार एवं बंगाल पर विजय प्राप्त की? ऑप्शन ए है कुतुबुद्दीन ऐबक, बी है इल्तुतमिश, सी है बख्तियार खिलजी और डी है यलदौज। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा बख्तियार खिलजी। बख्तियार खिलजी जो था इसने बंगाल और बिहार दोनों पर विजय प्राप्त किया था। यही बख्तियार खिलजी जिसने नालंदा विश्वविद्यालय को भी ध्वस्त कर दिया था, नालंदा विश्वविद्यालय को भी इसी ने समाप्त किया था, यानी ध्वस्त किया था। ठीक है, चलिए अष्ट प्रधान मंत्रिपरिषद किसके काल में थी? Option A Shivaji, B Krishnadevaraya, C Peshwa Bajirao, D है अकबर। तो अष्ट प्रधान किसमें था दोस्तों बताइएगा? शिवाजी में अष्ट प्रधान था, शिवाजी में अष्ट प्रधान मंत्रिपरिषद थी। ठीक है, चलिए 28 नंबर देखिएगा दोस्तों, गांधी इरविन समझौता में किस आंदोलन को रोकने का प्रावधान था? ऑप्शन ए है भारत छोड़ो आंदोलन, बी सविनय अवज्ञा आंदोलन, सी सहयोग असहयोग आंदोलन और डी है स्वदेशी आंदोलन। तो इसका आंसर हो जाएगा सविनय अवज्ञा आंदोलन, इसको रोकने का प्रावधान था। चलिए 29 नंबर क्वेश्चन देखिएगा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम विभाजन कब हुआ था? ऑप्शन ए है 1907, बी 1906, सी उन्नीस सौ उनहत्तर, डी 1911। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? 1907 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम विभाजन हुआ था। चलिए डी 30 नंबर क्वेश्चन देखिएगा और ये लास्ट नंबर क्वेश्चन है, कोणार्क का सूर्य मंदिर किसने बनवाया था? Option A Ashoka, option A Ashoka, B Krishnadeva Raya, C Rajendra Chola और डी नरसिंह देव बर्मन प्रथम। नरसिंह देव बर्मन प्रथम। तो किसने बनवाया था दोस्तों? कोणार्क का सूर्य मंदिर नरसिंह देव बर्मन प्रथम ने बनवाया था। ठीक है दोस्तों, आज इकतीस नंबर भी क्वेश्चन है क्या दोस्तों? इकतीस नंबर भी है, जैन धर्म का आधारभूत बिंदु कौन सा है? ऑप्शन ए है कर्म, बी है निष्ठा, सी है अहिंसा और डी है वैराग्य। तो इकतीस का आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? अहिंसा। जैन धर्म का आधारभूत बिंदु क्या है? अहिंसा है। तो चलिए आज जो है कुल साठ क्वेश्चन था, एक क्वेश्चन बीच में मिसिंग था इसलिए साठ ही हुआ, कुल साठ क्वेश्चन था, ठीक है दोस्तों। और सभी क्वेश्चन का जमकर तैयार कीजिए, सभी इंपॉर्टेंट है। और हाँ दोस्तों, आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा गूगल पे या फ़ोन पे नंबर, या फिर आपको थंबनेल पर भी गूगल पे या फ़ोन नंबर मिल जाएगा, फ़ोन पे नंबर। तो आप लोग उन नंबरों पर फ़ोन ना करें, यदि कुछ हेल्प करना चाहते हैं तो आप गूगल पे या फ़ोन पे कर सकते हैं, जो आपकी मर्जी हो उतना ही, ठीक है दोस्तों। आप लोग कॉल या फ़ोन ना करें क्योंकि इससे दूसरे लोग परेशान हो जाते हैं जिनके पास ये नंबर है, ठीक है दोस्तों। और उस नंबर पर ना ही कोई आपको मैसेज मिलेगा, ना ही कोई समस्या का समाधान हो पाएगा, ना ही किसी प्रकार की आपको सहायता मिल पाएगी। जो भी सहायता लेना हो आप हमें कमेंट करें, हमें जो है टेलीग्राम पर जो है जुड़िए, वहाँ पर बताइए आपके हर समस्या का जहाँ तक कोशिश रहती है मिनटों में आपको बताया जाए कि क्या होगा क्या नहीं होगा, ठीक है दोस्तों। चलिए आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नई सोच के साथ। Thank you.